Hello everyone, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam academy पर। Exam Academy के माध्यम से हम आप सभी के लिए भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए assistant professor से रिलेटेड जॉब रिक्रूटमेंट के ऊपर आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो गाइस, आज हम इस VIDEO के माध्यम से बात करने वाले हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, जो कि मुंबई में इस्टेब्लिश्ड है। ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक इंस्टीट्यूशन है, जहां से assistant professor के लिए रिक्रूटमेंट रिलीज़ किया गया है। ये जो नोटिफिकेशन है वो 21 नवंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था, जिसमें इन्होंने फैकल्टी रिक्रूटमेंट के लिए रोलिंग एडवर्टाइजमेंट रिलीज़ किया हुआ है। तो हम इस VIDEO के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, एप्लीकेशन फ़ीस के ऊपर बात करेंगे और देखेंगे कि इस फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट रखा गया है वो क्या है। तो इन सभी चीज़ों को डिटेल्स में समझने के लिए VIDEO में बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस तरीके का जो भी इंफॉर्मेटिव VIDEO आप लोगों के लिए हमारे चैनल के माध्यम से बनाए जाते हैं वो आप लोगों तक टाइम पर पहुंचता रहे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देख लेते हैं, ये जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया है वो assistant professor ग्रेड वन और ग्रेड टू के लिए रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है। तो यहाँ यहाँ पर assistant professor ग्रेड टू के लिए रिक्रूटमेंट जो मांगा गया है उसमें आप लोगों के पास PhD होनी ज़रूरी है रिलेटेड सब्जेक्ट से फॉर्म को फिलअप करने के लिए। यहाँ पर एकेडमिक पे स्केल जो रखा गया है ग्रेड टू के लिए उसमें सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से आप लोगों का सैलरी स्टार्ट हो जाएगी। और दूसरा जो इसमें एकेडमिक पे लेवल 11 भी रखा गया है, अड़सठ हज़ार से भी आपकी सैलरी यहाँ पर स्टार्ट हो सकती है। ग्रेड वन के लिए जो यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है उसमें जो आप लोगों की सैलरी है वो एक लाख एक हज़ार पाँच सौ रुपये से यहाँ पर स्टार्ट की जाएगी। Grade one assistant professor grade one की जो सैलरी होती है वो काफ़ी अच्छी सैलरी होती है ग्रेड टू के मुकाबले में, क्योंकि ग्रेड टू की जो सैलरी होती है वो तकरीबन साठ से सत्तर हज़ार के बीच में होती है और जो ग्रेड वन की सैलरी होती है वो एक लाख प्लस ही रहती है। यहाँ पर जो एज लिमिट रखा गया है ग्रेड वन और ग्रेड टू दोनों के लिए थर्टी फाइव ईयर्स रखा गया है assistant professor के लिए। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए जो यहाँ पर सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है वो एक लाख उनतालीस हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। और जो पेस और जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है PhD मांगा गया है।
और साथ ही साथ आप लोगों को कम से कम छः साल का जो assistant professor के पोस्ट पर पढ़ाने का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है फॉर्म को फिलअप करने के लिए। एज लिमिट जो यहाँ पर रखी गई है फोर्टी फाइव ईयर्स के करीब में रखा गया है और प्रोफेसर के लिए जो एज लिमिट रखी गई है वो फिफ्टी ईयर्स के करीब में रखी गई है। तो यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है वो परमानेंट पोस्ट के लिए निकल कर आया हुआ है। है प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor तीनों के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। फॉर्म को फिलअप करने से पहले नोटिफिकेशन को ज़रूर से डाउनलोड कर लें इसके ऑफिशियल वेबसाइट से, ताकि आप लोगों को फॉर्म को फिलअप करने में आसानी हो सके। यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor के लिए, उसमें एनालिटिक्स एंड डिसीजन साइंस से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। इकोनॉमिक्स एंड स्ट्रेटजी से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। फाइनेंस एंड अकाउंटिंग से रिक्रूटमेंट आया हुआ है। ओ बी एच आर से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। इंटर इंटरप्रीनेंशिप से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। मार्केटिंग मैनेजमेंट से रिक्रूटमेंट यहाँ पर मांगा जा रहा है। Operations and supply chain management से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है और मैन्युफैक्चरिंग मैनेजमेंट से यहाँ पर assistant professor, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के लिए रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। तो गाइज़ अगर आप इंटरेस्टेड हैं यहाँ से फॉर्म फिलअप करने के लिए तो इसके लास्ट डेट से पहले फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म अभी फिलअप होना स्टार्ट हुआ है, परमानेंट पोस्ट है, सैलरी काफ़ी अच्छी है। तो इस तरीके के और भी वीडियो आप लोगों को हमारे यूट्यूब यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलते रहते हैं, तो इसके लिए आप लोग हमारे चैनल पर बने रहें। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.